Hello dear students, today I am going to teach you a new topic from your chapter that is from keeping healthy and safe. हम अपने आपको सुरक्षित कैसे रख सकते हैं? तो आज हम पढ़ेंगे safety on road. अब road पे हम कैसे अपने आपको safe रख सकते हैं? महफूज कैसे रखे हम अपने आपको सड़क पे? कल हमने पढ़ा कि हम क्या-क्या safety rules follow करने चाहिए on school, bus, in bus और at home या school. आज हम पढ़ेंगे रास्ते के बारे में, सड़क के बारे में. सड़क पे क्या-क्या हम महफूज, कैसे हम महफूज रह सकते हैं? Here are few rules you should follow to keep yourself safe on the road. यहाँ पे कुछ rules लिखे गए हैं, जिनको आपको follow करना है, ताकि आप महफूज रह सके, safely पहुँच सके, अपने गर तक सड़क पे चलते समय. ठीक है? Do not run or play on the road. कभी भी आपको दोड़ना नहीं है सड़क पे. या सड़क पे cricket नहीं खेलने बैठना है. तो वहाँ पे आपको नदोड़ना है, ना आपको खेलना है किस पे सड़क पे. Always use zebra crossing to cross the road. हमेशा zebra crossing का use करना है जब भी आप road को cross कर रहे होंगे. zebra crossing क्या होती है? जैसे यहाँ पे मैंने zebra crossing बनाई है. zebra के ओपर, animal के ओपर जैसे white color की strips लगी होती है. वैसी सड़क पे zebra crossing बनाई हुई होती है. white color के strips से paint की होती है. उसी पे चलना है. zebra crossing is an area of the road that is painted with broad white strips. zebra crossing कैसे क्या होती है? white strips paint की होते हैं सड़क पे. where the vehicles must stop so that people can cross the road. जहाँ पे vehicles stop करती हैं, रुख जाती हैं, गाडिया रुखती हैं, बस रुखती हैं, और्टो, स्कूटर, रिक्षा, तब सारी vehicles रुखती हैं, जब आप road को cross करेंगे zebra crossing के ऊपर. जब भी आपको road क्रोस करना होगा, आप हमेशा traffic signal की तरफ नजर रखें. अब लगाएं गए हैं, अभी functional नहीं है, अभी नहीं चल रहे हैं, स्रीन अगर में देखा होगा, आपने जम्मो में देखा होगा, डैली में देखा होगा, traffic signal लगा कर होता है वहाँ पे. A traffic signal is a set of three colored lights, traffic signal का मतलब क्या होता है, set है तीन colors का, यहाँ पे तीन colors मैंने draw किये हैं, that helps to move traffic smoothly, इससे मदफ मिलती है, traffic को आराम से चलने में और कोई भी रास्ते में अगर होगा, उसको भी road क्रोस करने में आसानी होती है, इसमें तीन colors लगे होते हैं, तीन color की बलब्स लगा कर होती है, red का मतलब होता है, रुको, तो गाड़ी रुक जाती है, उस time पे, उसी time पे आप zebra crossing से road cross कर सकते हो, yellow का मतलब होता है, wait, अभी रुक जाओ, अभी wait करो, पहले red signal आता है, फिर yellow थोड़ी देर के लिए, और उसके बाद आ जाता है, green signal, green signal का मतलब होता है, go, red indicate stop, yellow weight and green go, okay, thank you.